hi guys what's up कैसे हो आप सब लोग? आई होप सब बहुत बढ़िया होंगे। मेरा नाम एल सिंह है और आप देख रहे हैं nation First, आपका अपना यूट्यूब चैनल। तो भाई लोग, आज मैं एक वीडियो लेके आया हूँ जो पाकिस्तान में की है। जो इसका जो यूट्यूब चैनल है ये टुडे पाकिस्तान है। तो मैं वैसे ही देख रहा था तो अचानक मेरे सामने आ गई, तो मैंने सोचा कि आप भाई लोगों के साथ मिलके देखी जाए। वैसे मैंने ये वीडियो देखी नहीं है, तो मैंने कहा चलो आप सब लोगों के साथ मिलके देखते हैं। तो क्योंकि इसमें इंटरव्यू ली जा रही है पाकिस्तानियों की, जो आम जनता है, ठीक है। तो टाइटल है वीडियो का What Pakistani Think About India, Pakistani Public Reaction On India. तो इनका अब क्वेश्चन वो पूछेगी, पूछे जाएंगे इसमें आम जनता से क्या क्या सोचती है वो इंडिया के बारे में। तो इनका देखते हैं इस वीडियो में कि माइंडसेट क्या है। तो इस वीडियो का जो पाकिस्तानी टुडे का है, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया ताकि ये मेरे को स्ट्राइक ना करें, ठीक है। क्योंकि थोड़ी सी मेरी ऐसी थोड़ी सी तल्ख लैंग्वेज होती है कि पाकिस्तानी को थोड़ी चुभनी होती है, लेकिन वही बात मैं हमेशा कहता हूँ, ठीक है, कि दवाई और सच्चाई कड़वी तो होती हैं भाई, तो अगर लगती हैं तो फिर इलाज भी अच्छे से हो जाता है। तो चलिए मैं हम सब आप मिलके ये वीडियो देखते हैं। तो बीच बीच में मैं अपना रिव्यू देता रहूँगा, क्योंकि फिर अगर एंड में देता हूँ तो मैं कई बातें भूल जाता हूँ, तो साथ साथ मैं बीच में कट लगा लगा के आप लोगों से बातें करता रहूँगा, ठीक है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेट्स स्टार्ट द वीडियो.
इंडिया का नाम सुनते ही सबसे पहले जहन में क्या आ रहा है?
बॉलीवुड।
मकार कौम।
जाहिर सी बात है, गुस्सा आता है इंसान को।
उनकी क्रिकेट टीम जहन में आती है।
आग लग जाती है जी।
गंदगी।
Cricket and Virat Kohli.
बस कश्मीर जहन में आता है।
अस्सलाम वालेकुम, टुडे पाकिस्तान के साथ मैं हूं सैर सलीम और आज का हमारा टॉपिक है कि आखिर इंडिया का नाम सुनते ही सबसे पहले जहन में क्या आता है। आप भी अपने कमेंट्स के थ्रू हमें ये बात का जवाब दे सकते हैं और साथ में हमारे तमाम इंडिया के जो लोग हैं जो हमें वीडियोस को देखते हैं, लाइक करते हैं, वो भी कमेंट्स में बता सकते हैं कि आखिर पाकिस्तान का नाम सुनते ही उनके जहन में क्या आता है। खैर, अभी आपने चैनल को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है और इस वीडियो को शेयर करना है। हम बढ़ते हैं अवाम की जानिब और पूछते हैं उनके व्यूज़।
तो भाई मैम देखिए, गुस्सा मत करना, जो हमारे जहन में आता है ना पाकिस्तान का नाम सुनते ही, भिखारी, भिखारिस्तान, ठीक है, दुनिया का सबसे झूठा इंसान, ठीक है, जिस खाली में थाली में खाते हैं उसी में छेद करते हैं, ठीक है जी। और दोगले बंदे, डबल गेम प्लेयर, सारी दुनिया मानती है, ठीक है। तो ज़ीरो वैल्यू, ठीक है, तो इकोनॉमिकली ज़ीरो, ठीक है, और कोई वैल्यू नहीं है जिसकी दुनिया में, हम ज़ीरो वैल्यू हमें नज़र आती है, ठीक है। पाकिस्तान के लिए हम ये सोचते हैं। चलिए आगे वीडियो देखते हैं।
अस्सलाम वालेकुम, हमारे साथ मौजूद है
नुमान, हसनैन,
वकास अहमद, जुनैर,
सदान ज़हीर, चौधरी सरवर साहब, मोहम्मद हमाद,
अतर निसार,
मोहम्मद इजाज,
यहिया,
हारिस अहमद खान,
अदनान भट्ट।
अदनान भट्ट साहब, मुझे ये बताएं कि इंडिया का नाम सुनते ही सबसे पहले जहन में क्या आता है?
इंडिया का नाम सुन के सबसे पहले तो माइंड में जाहिर है गाली आती है उनके लिए।
अच्छा।
अब मैम ये गुस्सा मत करना, ठीक है, मेरी मेरी वीडियो को स्ट्राइक मत देना। इसने बोला गाली आती है, मैंने गाली नहीं निकाली, ठीक है, तो याद रखना मैम।
गाली इसलिए आती है कि ज़ाहिर है जब वो भी पाकिस्तान का नाम सुनते हैं तो वो भी बुरा भला बोलते हैं हमें, लेकिन जब उनके लोग यहाँ पे आके विज़िट करते हैं तो फिर उनका जो माइंड है वो चेंज होता है।
अ, इंडिया का नाम सुनते ही फर्स्ट ऑफ ऑल कि हम लोग क्रिकेट के फैंस हैं तो हमें होता है कि थोड़ा राइवलरी वाली चीज़ आती है, कंपटीशन उनके साथ हमारा बड़ा होता है। और अगर आजकल के हालात में देखें तो कश्मीर वाला जो इशू है हमारा, तो जो पार्टीशन के टाइम पे एक अनरिजॉल्व किस्म का इशू था, तो अब सोच के वो आता है थोड़ा कि यार ये वाला इशू है तो कश, कश्मीर और नेबर्स वाला ना थोड़ी वो जो टसल चल रही है हमारी, तो इंडिया को सोच के तो अब ये आता। पहले आता था बॉलीवुड वगैरह और ये वो, लेकिन अब ये कश्मीर वाली चीज़ जो है ना, ये कॉज हमारे आगे।
बस कश्मीर जहन में आता है।
कश्मीर का मुद्दा आता है। क्या लगता है कि इंडिया उसको लटका रहा है या इंडिया उसको सॉल्व नहीं करना चाहता?
बस दोनों तरफ से वो है ना कि कुछ लोग हैं जो नहीं चाहते कि ये मसला हल हो।
अच्छा।
हाँ।
भाई सबसे पहले तो मैं ये बता दूं भाई कि कुछ लोग नहीं चाहते मसला सॉल्व हो, ठीक है, वो तुम्हारी तरफ पे होगा। जाके रेजुलेशन, अगर रेजुलेशन पढ़ लो जाके, सबसे पहले फ़ौज उठा लो वहाँ से, पीओके में से और जीबी में से, ठीक है, उसके बाद फिर बात शुरू होगी, ठीक है। ये कश्मीर तो भूल जाओ, ये तो तीन सौ सत्तर पैंतीस से हट गया भाई, ये अब इंडिया इसकी बात नहीं करता, अब हम बात कर कर रहे हैं उसकी। वहाँ से अपनी फ़ौज उठाओ पहले, ये सबसे पहला पॉइंट है जो तुम्हारे दिमाग में किसी ने घुसोया ही नहीं तुम पाकिस्तानियों के, ठीक है। रेजुलेशन पढ़ लेना जाके, उसमें पहले ही ये पॉइंट है कि आप, पाकिस्तानी अपनी सारी की सारी फ़ौज उठाएंगे। नंबर दो, इंडिया अपनी उतनी फ़ौज रखेगा जितनी उसको ज़रूरत है जो वहाँ पे रहेगी, ठीक है। उसके बाद जो अपने वो हैं यूएन के, ठीक है, उनके अंडर वेबसाइट होगा। भाई पहली शर्त मानो, हो जाएगा सॉल्व, रिजॉल्व हो जाएगा, टेंशन नहीं।
इंडिया में भी और पाकिस्तान में
पाकिस्तान में भी, दोनों में।
इंडिया का नाम सुनते ही I believe culture सबसे पहले आता है क्योंकि मोर देन थर्टी स्टेट्स हैं उनकी। और सेकेंडली ज़ाहिर बात है ऑफ कोर्स हमारे एक हरीफ हैं being in being a cricket lover जो होता है कि भाई ऑफ कोर्स हमारा जो है सबसे ज़्यादा जो हमें एक्साइटमेंट होती है उनके साथ ही होती है तो एक कंपटीशन की जो एक फीलिंग होती है वो इंडिया का नाम सुनते ही सबसे पहले आती है। तो that's what I have in my mind on my first impression for India.
वो मुल्क है एक, हमारा पाकिस्तान भी मुल्क है, नेगेटिव नहीं सोचना चाहिए, बी पॉजिटिव होना चाहिए हमें।
और आपके जहन में क्या आता है, मतलब वहाँ की क्या चीज़ आपको अट्रैक्ट करती है?
अट्रैक्ट बेसिकली तो वहाँ की ब्यूटी भी है और बाकी बहुत सी चीज़ें हैं, कुछ लोग भी हैं वहाँ के, लेकिन कुछ लोग वहाँ का हैं जो माहौल को ख़राब कर रहे हैं वो, तो इस वजह से हमारे जहन में तो अभी यही बन जाता है कि नहीं जी इंडिया ठीक नहीं है।
जाहिर सी
ये कहता है कि कुछ लोग वहाँ के माहौल ख़राब करते हैं। भाई जो हम सच दिखाते हैं, ठीक है, बंद हम इस गफलत में नहीं जीते कि जो सच है उसको माने ही ना, भाई भाई कह के चित्तर चित्तर मारते रहें। जो जो बंदे कड़वे होते हैं ना, हमेशा वो सच्चे होते हैं। जो मीठे बंदे होते हैं वो जुबान से मीठे होते हैं, दिल के काले होते हैं। हम दिल के साफ हैं और कड़वा बोलते हैं। कड़वा इसलिए बोलते हैं, सच बोलते हैं। तुम्हारे मुल्क में जो हो रहा है हम वो बोलते हैं। हमें कोई नहीं है कि नफ़रतें फैलाने का शौक़, ठीक है। तुम लोगों की वजह से हम ऐसा काम करते हैं तो और करते भी रहेंगे, तुम्हारा सच दिखाते रहेंगे। ये सब चिकनी चोपड़ी बातें अपने पाकिस्तानियों के पास रखो, हम हमें मत सुनाओ।
सी बात है, गुस्सा आता है इंसान को। इंडिया इंडिया ने हमारे साथ कौन सी अच्छाई की है?
गुस्सा क्यों आता है?
और आपने कश्मीर को तो देखा है, जो
इंडिया ने कौन सी सच्चाई की है? इंडिया ने तिरानवे हज़ार तिरसठ हज़ार करोड़ रुपया दिया था तुम तुम तुमको उन्नीस सौ सैंतालीस में। अच्छाई नहीं की थी? तर, छत ढकने के लिए तरपाल दी थी तुम लोगों को, अच्छाई नहीं की तुम्हारे साथ।
कश्मीर में हमारे मुसलमान बहन भाइयों के साथ जो जुल्म हो रहा है वो अच्छी बात तो नहीं है ना। हमारी माँ बहन बेटियों के साथ जो ज़्यादती की जा रही है, इस वजह जाहिर सी बात है गुस्सा ही आएगा।
अच्छा, ये भाई ने बोला कश्मीर में हमारे बहन भाइयों के साथ जुल्म होता है। अब तूने आके देख लिया? तूने देखा कभी आके? अच्छा तू वो बता जो कश्मीरी पंडितों के साथ हुआ, हम तो कहते नहीं, वो कश्मीरियों को हम तो ब्लेम करते नहीं है, ठीक है, वो हमारा पार्ट है, हमारे पास है, ठीक है। वहाँ की जन खुश है, जाके एम आर ग्रुप है दुबई का, उसके उसके मुंह पे जाके बोलो कि यार तुम वहाँ जाके मॉल बना रहे हो इतना बड़ा, क्यों बना रहे हो, वहाँ तो जुल्म होता है, वो तुम्हें बता देगा दुबई वाला। अच्छा एक बात बताओ, जो बलूचिस्तान में हो रहा है, ठीक है, उसमें क्या है? जो सिंध में करते हो उसमें क्या है? जो खैबर पख्तूनख्वा में कर रहे हो उसमें क्या है?
ठीक है, उस उस पर भी बोलो क्या कर रहे हो वहाँ जाके, गनशिप लेके मार रहे हो तुम बलूचियों को। अब उसने मारा था मुशर्रफ ने तुम्हारे ने, ठीक है, अब भी जाके जो हो रहा है वो देख लो जाके। कश्मीर कश्मीर करते हो, कश्मीर वैसे भी तुम्हारा पार्ट नहीं है भाई। हमारे पास रिटर्न एक एक दिमाग में बैठा लो, जिसके पास रिटर्न होता है ना, प्रॉपर्टी उसी की होती है। उस महाराजा ने रिटर्न में दिया हुआ है, तुम्हारे पास क्या है? इलीगल वेट करने वालों। उधर बलोचिस्तान दबा लिया बेचारों के पास आर्मी नहीं थी, नहीं तो ठोक देता तुम्हें वहीं वो। इधर इंडियन आर्मी थी, ठोक दिया। कोई बात नहीं, बीस हज़ार दो हज़ार तीस तक याद रखना, कश्मीर का ब्लू प्रिंट तैयार हो चुका है। आसार देखता देखते जाना, निकलते जाएंगे अब 2030 तक कश्मीर वापस आएगा। जीबी जी, जीबी बाद में देखेंगे, पहले पीओ का है, थोड़ा पार्ट ही है वो, उसकी प्लानिंग चल रही है।
Cricket and Virat Kohli.
Cricket and Virat Kohli, you love him.
Yes, he is a very like very awesome player, cricket player.
अच्छा, और आपको क्या लगता है कि उनके लेवल का यहाँ पे कोई क्रिकेटर है?
अगर मेहनत की जाए तो बिल्कुल उनके लेवल तक पहुंचा जा सकता है। लाइक like, uh, वो जिस तरह मेहनत कर रहे हैं और he is committed to his field and the ground, so क्यों नहीं हो सकता है कोई भी। पाकिस्तान।
और आपको मौका मिले विराट कोहली से मिलने का तो आप इंडिया जाएंगे?
बिल्कुल, definitely I would have to India, बिल्कुल best.
You have some good views about India and you want to visit it.
Actually, I wanted to visit it before all that stuff happened with Kashmir, but I don't think so कि मैं उसको जनरलाइज कर सकता हूँ पूरी इंडियन पॉपुलेशन पर। हाँ, कुछ लोगों की गलतियाँ हैं, कुछ पॉलिटिशियन की, कुछ लीडर्स
ये क्या बोल रहा है? इसने बोला कि आ, मैं जा सकता था अगर कश्मीर के इशू ना हुआ होता। ओ भाई, कश्मीर का इशू बहुत पुराना है, तेरे को तो पता भी नहीं होगा कश्मीर कहाँ पे है, नक्शे पे देखना कभी, तेरे को तो ये भी नहीं पता कश्मीर है कहाँ पे है। पीओ के किसको कहते हैं, कश्मीर किसको कहते हैं, जम्मू किसको कहते हैं, लद्दाख किसको कहते हैं, ठीक है, तुम्हें पता ही नहीं होगा कश्मीर नक्शे पे है कहाँ पे है। कश्मीर कश्मीर करते हो, कश्मीर का कुछ नहीं पता तुम लोगों को। कश्मीर कश्मीर कश्मीर।
की, जैसे कि कश्मीर का इशू अभी तक रिजॉल्व नहीं हो पा रहा, तो वो चीज़ें हैं जो ज़ाहिर है एक अपने पाकिस्तानियों के लिए, कश्मीरियों के लिए दिल में आती है। But other than that I don't think so कि सारे इंडियंस बुरे हैं। And I really wanted to visit India because of culture, because of their food. काफ़ी चीज़ें हमारी मैच करती हैं।
ओ भाई, तुम्हारी मैच नहीं करती, ठीक है, इंडिया से ही गए हो तुम, तुम्हारी मैच करती हैं। हमारी चीज़ें तुम लेके गए हो, उर्दू भी हमारी है, कोई आसमान से उतार कर नहीं लेके आए, ठीक है। कल्चर की बात करते हो, यहाँ का कल्चर है ये हज़ारों साल पुराना, तुम पचहत्तर साल पहले पैदा हुए, हमें सिखा रहे हो हमारा हमारे जैसी ही हैं। तुम्हारे जैसी कैसी हैं? तुम हम जैसे हो। वैसे तो हम मुझे कहना ही नहीं चाहिए तुम हम जैसे हो, तुम तो है ही नहीं हम जैसे।
उनकी क्रिकेट टीम जहन में आती है।
क्रिकेट टीम आजकल पीएसएल भी चल रहा है, उसको देखते हुए तो नहीं आ रही?
जी, उसको भी आ रही है और वैसे हमारी राइवलरी है उनके साथ जो है, वो भी जहन में आती है कि उनको हर मैदान में हमने शिकस्त देनी है।
अच्छा, आपको क्या लगता है उनकी क्रिकेट टीम हमसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है या हमारी क्रिकेट टीम स्ट्रॉन्ग है?
ऑन पेपर तो उनकी टीम स्ट्रांग है।
ऑन पेपर
जी, लेकिन फिर अगर हम प्रैक्टिकल देखें तो हमारी आजकल टीम में जो लड़के हमारे पीएसएल में परफॉर्म कर रहे हैं वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं।
<laughs> ये क्या बोल रहा है? ऑन पेपर हमारी स्ट्रांग है अ, इंडिया की, ठीक है, बाकी इनकी स्ट्रांग है। और भाई ऑन पेपर तब चढ़ता है जब कोई चीज़ प्रैक्टिकल हो, ठीक है, ऑन पेपर तभी आती है। मुंह उठा के किस ऐसे लिख दिया बस इंडिया टीम स्ट्रांग, पाकिस्तान की टीम वीक, बस हो गया। और प्रैक्टिकली हम हैं भाई, प्रैक्टिकली स्ट्रांग होंगे तभी ऑन पेपर पे आओगे, तभी रिकॉर्ड्स आते हैं, तभी रैंक बनते हैं। इसीलिए इसीलिए जाहिल बोलते हैं हम तुम लोगों को, इसीलिए।
हैं। तो अगर ये इनका अच्छा कॉम्बिनेशन बन जाए और हमारी पॉलिटिक्स ना हो हमारी टीम में, हमारी जैसे आपको पता है हर गेम में हर हर शोबे में हमारी पॉलिटिक्स चल रही हैं, वो ना हो तो हमारी टीम भी माशाल्लाह बहुत अच्छी टीम है।
सबसे पहले बॉलीवुड।
बॉलीवुड, तो आपको बॉलीवुड पसंद है?
यस।
बॉलीवुड में सबसे ज़्यादा फेवरेट आपका कौन सा हीरो या हीरोइन है?
हीरो ही है शाहरुख खान।
और अ, अगर लीड की बात की जाए?
हीरोइन दीपिका।
दीपिका एंड शाहरुख इनके फेवरेट हैं। तो तमाम हमारे जो इंडियन सब्सक्राइबर्स हैं वो भी सुन लें कि यहाँ पे भी बहुत लोग बॉलीवुड को बहुत पसंद करते हैं, बहुत सराहते हैं और बहुत बड़े बड़े फैन हैं यहाँ पे।
गंदगी।
गंदगी
गंदगी, इंडिया का नाम सुन के गंदगी आती है। मैडम मेरी वीडियो पे स्ट्राइक मत देना, ठीक है, मैं बार बार बोल रहा हूँ। जैसे तुम्हारी अवाम, ठीक है, वो हमें गंदगी बोल रही है, तो अब सुनो, टेररिस्ट तुम लोग, ठीक है, भिखारी तुम लोग, जीरो वैल्यू, इकोनॉमिकली ज़ीरो, ठीक है, किसी शोबे में, हर एक शोबे में ज़ीरो, न्यूक्लियर चोरी तुम लोगों ने किया, ठीक है, एक ढंग की सुई अपने मुल्क में बना नहीं सकते, ठीक है, हम्म, जो ये कपड़े पहन के बैठा हुआ है, ठीक है, ये वेस्टर्नाइज हैं सारे, ठीक है, हमें ज़ीरो, हमें बोल रहे हो गंदगी। तुम दुनिया के सबसे ज़्यादा गंदे लोग हो। अपने मौलवियों को सुनना, बहत्तर हूरें देते हैं, जाना है वहाँ पे, बहुत अच्छाई होगी बहत्तर हूरों के पास जाके, जो बोलते हैं नंगी पुंगी हूरें हूरें मिलेगी, दारू मिलेगी, वहाँ जाके मिलेगी। आजा इंडिया, आजा इंडिया तेरे को भेजते हैं वहाँ जाके, वहाँ तेरे को जाके सफाई मिलेगी ऊपर। हमें गंदा बोल रहा है, ठीक है भाई बोल, तेरी ज़ुबान है जैसे मेरी ज़ुबान है, मैं भी बोलता हूँ, ठीक है। ये है देख लो इंडियंस, ये है, ये दो चार पाकिस्तानियों के लुल चुलूल में ना मत आ जाइए करो। ये है असली पाकिस्तान, जो हमें बोलते हैं कि वहाँ जाके हम जहर घोलते हैं, मैं जहर घोल रहा हूँ बैठ के, इनके माना है कि कई लोग बोलते हैं, ठीक है, हमारे खिलाफ। तो ये है एक्चुअली में उनके दिमाग में भी ये है, थोड़ा सा कश्मीर का नट टाइट करो इनका, थोड़ा सा क्वेश्चन पूछो, इंडिया साफ कर देंगे ये उसी वक्त। जो बढ़िया बढ़िया बोल रहे हैं ना, वो सब इंडिया इंडिया के उसी वक्त मुंह पे आ जाएगा, इंडिया दिल में क्या है। ये ये वैसे ये सच्चा बंदा है, ये सच्चा बंदा है बिल्कुल, इसने सही दिल, जो दिल की बात है वो की है। सल्यूट है इस बंदे को यार। जो मीठी मीठी बातें करते हैं ना, वो मेरे को ख़राब ज़्यादा लगते हैं, वो ज़्यादा डेंजरस होते हैं। सीधा इसने बोल तो दिया, ठीक है। तो इंडियन भाई लोगों, ये दिखाना चाहता हूँ मैं आप लोगों को, आगे देखते हैं।
आती है क्या मतलब है गंदगी किस तरह?
मतलब उनके लोग इतने कोई साफ सुथरे ही नहीं है, बहुत गंदे लोग हैं।
गंदे
भैया ये सरदार भाई बैठा है, comment में लिखो मेरे इंडियन भाइयों कैसा लग रहा हूँ, लग रहा हूँ स्मार्ट, ठीक है। गंदे लोग बोल रहे हैं हमें, गंदे लोग जो अप, जो अपनी बकरियों को नहीं छोड़ते, मुर्गियों को नहीं छोड़ते, मुर्गियों का भी रेप करते हैं। दुनिया में कहीं सुना है बकरियों का रेप, मुर्गियों का ये करते हैं? अगर न्यूज़ देखनी है तो मेरे को बताना, वो भी मैं दिखा दूंगा आप लोगों को। इनके मौला जो मौलाना मुल, अच्छा ये इनके मौलाना की वो वीडियो भी बहुत चली थी जो लड़कों के रेप कर रही है, गंदे बोलता है।
लोग हैं। अच्छा, और यहाँ पे आपको गंदगी वगैरह नजर नहीं आती है?
नहीं।
बहुत बेहतर है यहाँ पर, इंडिया से बहुत बेहतर है।
आप गए हैं कभी इंडिया?
उनके व्लॉग्स देखे हैं तो काफ़ी ज़्यादा इस वजह से।
ठीक है, तो आपको क्या लगता है वैसे ओवरऑल उनकी आवाम कैसी है या मुल्क कैसा है?
नॉर्मल ही लगता है, इतने ख़ास नहीं लगते लोग, मतलब यहाँ पर ज़्यादा अच्छे लोग हैं इंडिया की नस्बत।
यहाँ पे ज़्यादा अच्छे हैं, तो आप चाहेंगे कि इंडिया वाले ज़रा इधर आके देखें आप?
हाँ मतलब जैसे मैंने दो फूड व्लॉग्स में देखता हूँ ना ज़्यादा, तो उसमें जैसे ये पाकिस्तान में कोई बाहर से फॉरेन जाते हैं तो उनको अच्छी ट्रीट करते हैं अच्छी तरह, वो हंस रहे होते हैं उन पर, पता नहीं क्यों, लेकिन यानी पाकिस्तान के लोग उनसे बहुत बेहतर हैं।
बल्कि इंडिया अगर जाता है ना बंदा तो उधर से कुछ बहुत सी सारी चीज़ें सीख लेता है, जो कि हम इधर रह के हमें इतनी अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती जितनी इंडिया वालों, इंडिया में लोगों को मिल जाती।
अच्छा, ये आप
और भाई अपॉर्चुनिटी उनको मिलती है जिनका दिमाग होता है, ठीक है। तुम भी अपने मुल्क के लिए कुछ करोगे, ठीक है, दिमाग होगा, जाहिल नहीं होगे तो तुम्हें तुम्हारे कंट्री में भी अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी, ठीक है। ऐसा नहीं होता अपॉर्चुनिटी वहाँ पे मिलती है अपॉर्चुनिटी यहाँ पे लेने के लिए तुम्हारे जैसे का रैंक बनाए। यहाँ पे कंपटीशन इतना है कि जान निकल जाएगी तुम्हारे जैसे की, ठीक है? अपने मुल्क में रह के कंपटीशन करो, अपना दिमाग ठीक करो, पढ़ाई अच्छे से करो, फिर फिर आ जाएगा अपने आप ही। सब अपॉर्चुनिटियाँ मिलती हैं, ठीक है? पैदा करो अपने आप में अपॉर्चुनिटी।
आप कहना चाह रहे हैं कि अपॉर्चुनिटीज़ वहाँ पे बहुत ज़्यादा है। बिल्कुल ये बात तो हम कहेंगे कि अपॉर्चुनिटीज़ वाकई में ज़्यादा है, स्पेशली टैलेंट के लिए। अच्छा, अगर कश्मीर का मुद्दा रिजॉल्व हो जाता है अगर एक टेबल टॉक के जरिए, तो what do you think कि उसके बाद आपके जहन में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या चीज़ होगी इंडिया को सोचकर?
Cricket matches.
Cricket match.
Cricket matches, क्योंकि बहुत ज़्यादा अरसा हो गया कि हम लोग उस तरह वो चीज़ नहीं फील की कि जो वाइब होती थी जब मैचेस होते थे पाकिस्तान इंडिया के, तो अगर वो हो जाता तो that would be a great initiative.
और इंडिया का कौन सा क्रिकेटर है जो आपको सबसे ज़्यादा अपील करता है?
विराट कोहली।
हम उनके बारे में सोचते हैं कि यार वो गलत है, जैसे ये कश्मीर का मसला आ रहा है उसको नहीं वो हल करे, उन्होंने वो बंद किया हुआ है सारा, तो हमारे जहन में तो यही आता है कि वो ठीक नहीं है।
ठीक नहीं है, लेकिन ओवरऑल
इसने कहा बंद किया हुआ है। और भाई साहब जा जाके ना देखना, जाके तू क्या देखेगा, तेरे तेरे तो तेरे को यहाँ पे घुसने में नहीं देंगे, बदतर हुए के पास चला जाएगा तू तो बॉर्डर क्रॉस करेगा। मेरे कहने का मतलब कि इंडिया अठारह हज़ार करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट कर रहा है, जिसके लिए तुम अठारह एक बिलियन के लिए मर रहे हो ना, तो वहाँ पे दो बिलियन तो वैसे सीधा ही इंडिया इन्वेस्टमेंट कर रहा है, बाकी एम आर ग्रुप कितना इन्वेस्ट कर रहा है, ठीक है? बड़ी बड़ी कंपनियाँ इन्वेस्ट करनी शुरू कर दी हैं वहाँ पे। जितना तुम तुम, तुम भीख मांगते हो ना, उतने की हम उससे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट शुरू हो चुकी है वहाँ पे, एक छोटे से कश्मीर में। बात करते हैं, सॉल्व करते हैं।
उधर की आवाम भी वैसी है जैसे हम लोग हैं और एक पॉजिटिव इमेज ही रखना चाहिए उनके बारे में। कि अगर सकाफत की बात की जाए तो इंडिया और पाकिस्तान की बहुत सारी चीज़ों में कह लें मुमासलत भी है, बहुत सारी चीज़ें एक जैसी भी हैं, तो सबसे ज़्यादा क्या अट्रैक्ट करता है इंडिया में?
Um, सबसे ज़्यादा जो अट्रैक्ट करता है लाइक लाइक their languages जो सी हैं उनके हर लाइक मोर हर टेन किलोमीटर फिफ्टीन किलोमीटर्स के बाद उनकी लैंग्वेजेस चेंज होना स्टार्ट हो जाती हैं। तो द थिंग इज़ दैट अगर आप ट्रैवलर हैं, क्योंकि मुझे ट्रैवलिंग बहुत पसंद है, तो आप इस चीज़ से बहुत अच्छा तरीके से लर्न करते हैं। लाइक कल्चर चेंज हो रहे हैं, लैंग्वेजेस चेंज हो रही हैं, तो after that like you learn a lot from like change in the culture. तो ये सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट जो चीज़ करती है इंडिया के रिलेटेड।
तो अगर आपको कभी मौका मिले तो you are going to visit India?
या श्योर श्योर।
तो आपको क्या लगता है कि तमाम आवाम ही अकल के नाखून नहीं ले रही या फिर सिर्फ पॉलिटिशियंस हैं जो इस बात को बढ़ाए दे रहे हैं?
नहीं, ऐसी बात नहीं है, वहाँ पे कुछ अच्छे लोग भी हैं जो उस चीज़ को समझते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो उनकी मेजॉरिटी है तो वो जो है वो हमारे बारे में जो उनकी सोच जो है वो नेगेटिव है।
अच्छा।
वो हमारे बारे में नेगेटिव सोचते हैं।
तो उन तमाम नेगेटिव सोच
अच्छा, हमारी नेगेटिव सोच है हमारे ज़्यादातर बंदों की। अपने कभी यूट्यूब पर जाके देखना, नाइन्टी नाइन्टी फाइव परसेंट से ज़्यादा तो इंडियन सब्सक्राइबर बने बैठे हैं उनके। अगर उनकी नेगेटिव सोच होती तो कभी सब्सक्राइब नहीं करते, बैन कर देते यहाँ तुम। मैं तो खुद अपने इंडियंस को बोलता हूँ भी उनको जाके ना सपोर्ट किया करो, उनका हौसला बड़ा होता है, उनकी रीच बढ़ती है, ठीक है। ये बोल रहा है कि उनकी सबकी नेगेटिव सोच है, अगर सबकी होती ना तो भाई हमें तो बहुत मज़ा आता। तुम्हारे बारे में खास करके नेगेटिव होनी चाहिए। पाकिस्तानी, मैं सिर्फ मैं सिर्फ टारगेट कर रहा हूँ पाकिस्तान को, मैं कम्युनिटी को मैं पहले फिर क्लियर कर दूंगा, मैं हमेशा वीडियो में कह देता हूँ मैं किसी कम्युनिटी को नहीं कर रहा, मुझे पाकिस्तानियों से नफरत है क्योंकि ये बंदे सही नहीं है।
वालों को कोई एक अच्छा सा पैगाम दे दें।
उनके लिए सो अच्छा सा पैगाम तो यही है कि वो जिसको भी मानते हैं, भगवान को मानते हैं या जिसको भी वो मानते हैं, उनको उसका वास्ता है, उसका हम वास्ता ही दे सकते हैं कि प्लीज़ हमारे बारे में जो सोच है वो चेंज करें, या तो ख़ुद यहाँ पे आके हमारा बिहेव देखें या यहाँ पे जो लोग उनके रह रहे हैं उनके साथ वो कनेक्ट करें और उनसे पूछें कि हमारा बिहेव उनके साथ कैसा है और हम उनके साथ किस तरह का तरीका जो है वो अपना रहे हैं, फिर शायद उनकी जो सोच है वो हमारे बारे में जो है वो पॉजिटिव हो सके।
हाँ देखा है, आया था एक श्रीलंका तुम्हारे वहाँ पे बेचारा काम करने, तुम्हारी सोच, तुम्हारी जहनीत, तुम्हारी जहालत, तेरे बोलने से क्या होगा भाई? मैं वहाँ आ जाता हूँ, ठीक है, अगर मेरे को कुछ हो गया फिर वो उड़ा दिया बेचारा श्रीलंका वाला, घसीट घसीट मारा। ये है तुम्हारी सोच। एक्चुअली में सिर्फ तुम ऊपर से बोलते हो, दिल में अभी इस मैडम ने तुम्हारा कश्मीर का नट नहीं कसा, थोड़ा सा थोड़ा सा और कस देती ना तो अभी चीखें निकल के बाहर आनी थी इंडिया के बारे में, फिर तेरे से तेरा पता चलना था अंदर से क्या है तुम।
कभी कोई मुज़ाकरात हो सकते हैं या कभी जो है अच्छे टर्म्स हो सकते हैं?
अब मुश्किल है क्योंकि जब भी पाकिस्तान ने हाथ बढ़ाया दोस्ती का तो उन्होंने आगे से कोई ना कोई मकारी की है, तो ये मुमकिन नहीं है।
वाह, जब भी पाकिस्तान ने हाथ बढ़ाया मक्कारी की, नाइन्टी नाइन कारगिल वॉर में हाथ किसने बढ़ाया? हमने। गद्दारी किस किसने की? तुम लोगों ने, ठीक है। मोदी साहब आए, ठीक है, तुम तुम्हारे वहाँ पे मिलने के लिए, तुमने क्या क्या किया पुलवामा में, ठीक है, उरी में क्या किया पता है तुम लोगों को? बकवास मारना सबसे अच्छा है। हाथ बढ़ाया हमने, भाई तुम्हारा हाथ नहीं चाहिए हम लोगों को, हाथ थोड़ी कटवाने हैं, जैसे श्रीलंका वाला मार दिया था ऐसे थोड़ी आपने अपने आप को समझना, पागल नहीं है हम, हमने ना जाहिल बनना है। तुम हो ही ऐसे हो, तुम्हारे तुम तुम अपने कंट्री में खुश रहो भाई, हमें माफ़ करो, ये हाथ जुड़वाए, अपनी कंट्री में रहो, हमें नहीं तुम्हारी प्यार मोहब्बत चाहिए, रखो अपने पास।
अच्छा, ये मकारी जो है ये आप पॉलिटिशियंस के हवाले से कह रहे हैं या फिर पूरी कौम के हवाले से?
अब पूरी कौम के हवाले से, क्योंकि पॉलिटिशियन भी हैं और लोग उन्हीं में।
देखा, इंडियंस देखा हम पूरे मक्कार हैं, ये सोचते हैं हमारे बारे में, और जब हम सोचें इनके बारे में तो हम गलत हो जाते हैं। ये कहें तो बहुत बढ़िया, वाह शाबाश, अच्छा विक्टिम कार्ड प्ले करते हैं। तुम्हें कोई कुछ ना कहे पाकिस्तानियों को, ठीक है, तुम हमें कहते रहो, हमें मक्कार बोलते रहो। तुम्हारा पीएम वो नशई इमरान खान, वो हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब को, ठीक है, हमारे पीएम है वो, ठीक है, उनको क्या क्या लिखता है, और तुम कहते हो कि हम तुम्हें प्यार करते रहे, हम पागल हैं, जुत्तियाँ खा, सिर्फ जुत्तियाँ खाएं तुमसे, तुम तुम्हारी बातें सुने और हाथ जोड़ के तुम्हारे आगे खड़े रहे। तुम ये चाहते हो भाई हम भी बोलेंगे।
में से इलेक्ट हो के आते हैं, वही लोग इलेक्ट करते हैं उन्हें जो मकार हैं, तो सेम।
लेकिन यहाँ पे ऐसे भी इंडियंस हैं ना जो कहते हैं कि हम पाकिस्तानियों के साथ अच्छे रवाबित रखना चाहते हैं, तो फिर उनके बारे में क्या कहेंगे?
बहुत कम है। जिस तरह आप मोदी को लेके आए हैं लोग, तो ये एक है ही फाश किस्म का बंदा, तो उसने उसको ही कौम ने लेके आए
जैसा पीएम वैसे लोग, ठीक है, बोल दिया ना इसने जो वो बोलता है, इनका नशई इमरान खान।
हैं। तो ये सरासर एक पूरी एक माइंड सेट है।
तो आपको क्या लगता है कि आने वाले वक्त में कभी इंडिया के साथ ताल्लुकात अच्छे हो सकते हैं?
नहीं नहीं, मैं तो कहता हूँ उनके साथ ताल्लुकात अच्छे करने ही नहीं चाहिए। उनने हमारे साथ कौन सी अच्छाई की है?
ठीक, तो बेसिक इशू आपको क्या लगता है, कश्मीर का मुद्दा लगता है बेसिक?
जी, बेसिक इशू तो कश्मीर का है।
ठीक, अगर वो रिजॉल्व हो जाए तो उसके बाद इंडिया के बारे में आपके क्या ख्यालात होंगे?
नहीं, इंडिया के बारे में कोई अच्छे ख्याल नहीं मेरे।
अच्छा, चलिए जी।
इंडिया।
अच्छा, मुझे ये बताइए सब
भाई एक बात दिमाग में बैठा दे, कोई बात नहीं, हमने तो वैसे भी तुम्हारे साथ कोई रिलेशन रखना नहीं है, अपने घर में रहो, सुखी रहो, मरो जियो, जो मर्जी करते रहो, ठीक है। मैं पाकिस्तानी से बोल रहा हूँ, ठीक है। कश्मीर का इशू जो तो तुम बड़े कह रहे हो ना रिजॉल्व हो जाए, फिक्र मत करो, 2030 तक हो जाएगा। इसका तो हो गया ना 2019 में जो हमारे पास था, सेटल हो गया ना। अब जो जीबी एंड पीओके है वो भी बहुत जल्दी कर देंगे, ठीक है। पीओके तो 2030 तक होने वाला है, कोई बात नहीं, इंजॉय करो, इंजॉय।
सबसे बेसिक मुद्दा क्या है जिसकी वजह से इंडिया के खिलाफ इतनी ज़्यादा हमारे दिलों में नफरत आ गई?
आ, कश्मीर हमारा आ, मुद्दा है, जो कश्मीर में ये हमारे मुसलमानों पे जुल्म हो रहा है और वो फ़ौरन उनको चाहिए कि कश्मीर को आज़ाद करें और एक जो उनकी रियासत है उनको दें और हक है हमारी माएँ बहनें वहाँ पर जो उनको ज़्यादती कर रहे हैं वो हमारे मुसलमानों से बर्दाश्त नहीं होती।
<laughs> अच्छा, बलूचिस्तान में जो उन्नीस सौ अड़तालीस में दबाया था उसको, उसको करो, जो गनशिप से उनको मार रहे हैं उनको, उनको छोड़ो, ठीक है। और अच्छा, बड़ा दर्द उठ रहा है कश्मीरियों के लिए। कश्मीरियों से कभी पूछा है कि वो इंडिया में कितने सुखी हैं? जॉब्स मिल रही हैं, सब कुछ दे रहे हैं, हमारे भाई हैं वो। इंडिया का झंडा लेके गया हुआ तुम्हारा अब्बू कश्मीर से, ठीक है, वहाँ पे इंडिया का झंडा ले आके ओलंपिक्स में खेल रहा है बंदा, प्राउड करता है यहाँ पे। तुम भिखारियों के साथ हो, उन्होंने अपना करके अपने आप को भिखारी नहीं बनाना। टेररिस्ट, तुम टेररिस्ट के सबसे बड़े तुम हो, बड़े आए कश्मीर कश्मीर करते हैं। एक कश्मीर की दारू ने, जो इन्हों कश्मीर की दारू चढ़ी हुई है ना, इसी ने पर इसको बर्बाद किया। और मैं चाहता हूँ, बहुत बढ़िया बोल रहे हैं ये, करते रहें कश्मीर कश्मीर, मज़ा आता है। डूबते जाएंगे, डूब जाएंगे ये इस कश्मीर के चक्कर में। मैंने पहले भी वीडियो में बोला था, ऑब्सेशन इंडिया कश्मीर इजराइल, ये दो तीन ऑब्सेशन है। मज़ा आ रहा है यार, रखो अपने पास कश्मीर।
ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने वाले जो लोग हैं उनसे तो कभी भी ये नहीं होता कि हमारी माँ बहन को कोई इस तरह बेहुरमती करे उनकी।
क्या
अच्छा, माँ बहनों की बेहुरमती करो। जो पाकिस्तान में वो बेचारी जो मांगने वाली थी उनको नंगी कर दिया था, कपड़े फाड़ दिए थे। बड़े है माँ बहनों की वाली हुर्मती, पता नहीं क्या बोल रहा है।
करना चाहिए हमारे पॉलिटिशियंस को इसको रिजॉल्व करने के लिए?
इनको टेबल पे आना चाहिए मुज़ाकरात के लिए। और
इतने अरसे से तो मुज़ाकरात हो ही रहे हैं, मुज़ाकरात का तो कोई नतीजा नहीं निकला।
हाँ, तो मैंने पहले से कहा कि कुछ लोग हैं जो नहीं चाहते, उधर भी वो मुंबई वाक़यात हो रहे थे हुए, और इधर भी बेस कुछ लोग हैं जो नहीं चाहते, और वो ब्यूरोक्रेट्स ब्यूरोक्रेसी में भी है और सियासत पॉलिटिशियंस में भी है जो ये नहीं चाहते कि ये मसला हल हो।
अच्छा, इंडिया की आवाम के बारे में क्या ख्याल है, कैसी आवाम?
इसके बारे में तो मैं कोई कमेंट नहीं कर सकता।
चलिए, बहुत शुक्रिया एजाज।
तो भाई लोगों, यहाँ पे होगी वीडियो ख़त्म। तो आज आपको मैंने फिर दिखाया एक पाकिस्तानियों के दिमाग का थोड़ा सा आपको मैं उनके दिमाग में लेके गया, क्योंकि जो एक्चुअली जो पता होता है ना वो उनकी आवाम से पता चलता है। अब आप सोच रहे होंगे मैं भी थोड़ा सा इससे बोल रहा हूँ, नफ़रत वाली बातें कर रहा हूँ। देखो भाई, 2000 से पहले मेरा दिमाग बिल्कुल फ्रेश था, बिल्कुल क्लियर था भी पाकिस्तान चलो ठीक है यार, हमें पाकिस्तान से दोस्ती करनी चाहिए। फिर 2005 में थोड़ा चेंज हुआ, फिर 2000 कारगिल के बाद भी मेरा थोड़ा ठीक था भी चलो कोई बात नहीं, उनकी आर्मी ने, क्योंकि उस टाइम बातें क्लियर नहीं हुई थी, लेकिन उसके बाद क्लियर हो गई थी कि एक्चुअली में ये इनका प्लान ही था, ठीक है, ये हरामी लोग हैं, इनका प्लान था। लेकिन फिर 2005 में और क्लियर हुआ, 2010 में, 2015 में, अब 2020 जब जब मैंने इनकी यूट्यूब चैनल लोकल बंदों को सुनना शुरू किया है इनके, क्योंकि पहले तो हम इतना ध्यान देता नहीं था मैं, ठीक भी इनके एंकर क्या बोलते हैं या फिर इनकी आवाम क्या बात करती है। जैसे शुरू बात शुरू करने से पहले, इंडिया बोलने से पहले ये बोलते हैं इंडिया हमारा दुश्मन है, ये इनका दुश्मन लैंग्वेज शुरू हो जाती है, हरीफ है हमारा, दुश्मन है हमारा। जब ये बार बार बोलते जाते हैं, बोलते जाते हैं, तो इसके दिमाग में भी वही चलना शुरू हो जाता है, इनके दिमाग में भी। तो ठीक है भाई, अगर तुम बोलते हो तो बहुत अच्छा, अगर मैं बोल लूँ तो मेरे कई इंडियन फ्रेंड्स भी होंगे जो इंडियन भारतीय भी होंगे, वो भी कहेंगे यार ये थोड़ा सा हो गया। भाई मैं ऐसा नहीं हूँ, लेकिन मुझे ऐसा इन लोगों ने सिखाया है कि तुम हम ऐसे हैं तो तुम भी ऐसे बन जाओ, नहीं तो तुम्हारे लिए मुसीबत है। क्योंकि हमने जब तक ये बोलते थे, हम मीठा मीठा बोलते थे, ठीक है, हम अच्छा करते थे या अच्छा इनके बारे में सोचते थे, तो हमें ये ठोकते थे। अब हमने इनके बोलना शुरू किया तो इनकी और मिर्चें लगती हैं कि अब जैसे मैं, वैसे मैं किसी मैं सिर्फ अपनी इंडियन गवर्नमेंट की बात करूँगा, मैं मोदी प्राइम मिनिस्टर मोदी जी की या फिर मनमोहन सिंह किसी की बात नहीं करता। अब जो गवर्नमेंट है थोड़ी सख्त है, ये रिप्लाई मारते हैं ठा करके मुंह पे, और अवाम भी अब इंडियन जो इंडियन लोग हैं ये भी रिप्लाई देने लग गए हैं। तो अब इनको लग रहा है कि अब चपेड़ें पड़ रही हैं, भी उधर से भी बोलते हैं, तो इसी वजह से इनका इनका हो गया है कि यार वो भी बोल रहे हैं, अब थोड़े से ये और रिटोरिक अपने आप को वो और कर रहे हैं, भाई नहीं वो इंडिया वाले ये हैं वो हैं, भाई तुम बोलोगे हम भी बोलेंगे। स्टार्ट कौन करता है? तुम लोग। अब ख़त्म, हमने ले लिया ठेका, पिछले पचास साठ साल सत्तर साल तक हमने तुम्हारी बातें सुन ली हैं, ठीक है, पचास पचपन साल तक बहुत हो गया भाई, अब टाइम चेंज हो गया। दो हज़ार तक का हमने पहले पता नहीं था, फिर बातें सुनी, अब हमें पता है, अब हमें पता है तुम्हें कैसे कैसे करना है ठीक। और I hope कि जो ये पाकिस्तान टुडे चैनल है मेरे को स्ट्राइक नहीं देगा, क्योंकि जो अगर आप बोल सकते हो तो उतना ही हक मेरा है बोलने का, मेरे को जवाब देने का उतना ही हक है। मैं भी उतना ही अपने देश के लिए हूँ जितना आपके बंदे अपने देश के लिए कर रहे हैं, ठीक है। तो मेरे भाई बहनों, इंडियन भाई बहनों, मेरे को सपोर्ट करो, अपना आपका यूट्यूब चैनल है nation first, और लाइक करो, सब्सक्राइब करो, share करो, ठीक है, और comment करो, मेरे को बताओ, ठीक है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।